हेलो दोस्तों, आइए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ एक बहुत ही टेस्टी, चटपटी, हेल्दी और इंस्टेंट रेसिपी और जो कि मुझे बहुत पसंद भी है, वो है शकरकंदी एंड कॉर्न की चाट। मैंने सा, सारा सामान प्रिपेयर करके रखा है। आइए मैं आपको दिखाती हूँ और मिलकर हम चाट बनाते हैं। ये देखिए, ये मैंने स्वीट कॉर्न बॉईल करके रख लिए हैं। ये शकरकंदी मैंने थोड़ी सी अलग तरीके से रोस्ट की है दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कैसे की है मैंने। तवे को पहले प्री हीट करके उसे फिर गैस को सिम पर कर दिया मैंने। उसके बाद शकरकंदी को अच्छे से वॉश करके उस पर आप ऑयल, देसी घी या बटर थोड़ा सा अप्लाई करके उसे तवे पे रख दीजिए। उसके बाद उसे एक बर्तन से ढक दीजिए और हर दो तीन मिनट बाद उसे पलटती रही, पलटते रहिए और उस पर थोड़े से पानी के छींटे मारते रहिए। दस मिनट में दोस्तों शकरकंदी रोस्ट हो जाएगी और इस तरह से रोस्ट की हुई शकरकंदी का टेस्ट दोस्तों बहुत अच्छा होता है। तो मैं ऐसे ही शकरकंदी रोस्ट करती हूँ। ये है बारीक कटे हुए टमाटर, बारीक कटे हुए प्याज, नींबू एंड ये मैंने थोड़ा सा नारियल कद्दूकस करके रखा है। आइए प्रिपेयर करते हैं। ये शकरकंदी, ये कॉर्न, ये टमाटर, ये प्याज। और दोस्तों आइए इसमें अब थोड़े से मसाले डालते हैं। ये थोड़ा सा मैंने डाला है इसमें ब्लैक सॉल्ट, थोड़ी सी रेड चिली पाउडर, बहुत ही थोड़ा सा। मसाले आप अपनी पसंद के अनुसार डालें, जो मसाले आप खाते हैं, खाना पसंद करते हैं। ये थोड़ा सा धनिया पाउडर, इसमें आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं, कोई भी जो आपको पसंद हो मसाला आप ऐड कर सकते हैं। और ये है थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर। ये दोस्तों अब इस पर थोड़ा सा नींबू स्प्रेड करेंगे, नींबू छिड़केंगे। ये लीजिए, हो गई हमारी तैयार शकरकंदी एंड कॉर्न की चाट। एक बहुत ही टेस्टी, चटपटी, हेल्दी रेसिपी।
ये देखिए, और अब इस पे गार्निशिंग के लिए हम थोड़ा सा नारियल का ये जो कद्दूकस करके रखा है, ये हम स्प्रेड कर देंगे। तो दोस्तों, तैयार हो गई, ये देखिए। अब इसे सर्व करके हम खाते हैं। ये बहुत ही टेस्टी, चटपटी एंड हेल्दी और सबसे बड़ी बात इंस्टेंट रेसिपी है।
Thank you very much दोस्तों। आप भी ये चाट बनाकर ज़रूर खाइए। Thank you very much. अपना ध्यान रखिए, फिर मिलते हैं।